इस पे क्वेश्चन करेंगे हम सभी लोग पूरे पूरे हंड्रेड क्वेश्चन, कितने सौ अति महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे जो आपके पेपर में कई वर्षों से गाइस ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो देख लो, कई वर्षों से पूछे जा रहे हैं, सभी क्वेश्चनों को याद कर लो, रट लो। ओके, मास्टर वीडियो रहने वाला है, सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी टाइप से क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अभी, नहीं तो वीडियो को देखने के बाद एंड में सब्सक्राइब करें। ओके, क्वालिटी अच्छी लगे, क्वेश्चन समझ में आए तभी लास्ट में सब्सक्राइब करें। और पांच लोगों के पास प्लीज़ आप सभी लोग शेयर जरूर करें, वीडियो पसंद आने पर पांच लोगों के पास शेयर जरूर करिए। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। टोटल नंबर में से बताने कितने सही कर पाए हो। सौ क्वेश्चनों में से सभी लड़कों के कम से कम अस्सी क्वेश्चन सही होने चाहिए, क्योंकि बेसिक क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पेपर में पूछे जा सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या बना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को। क्या क्वेश्चन बना है, वर्ष दो हज़ार सोलह में निम्न में से ओलंपिक ओलंपिक्स में सर्वाधिक पदक किस देश ने जीते भैया? दो हज़ार सोलह में ओलंपिक हुआ था, उसमें सर्वाधिक पदक किस देश ने जीते थे? तो याद रखें, कभी भी क्वेश्चन आए दो हज़ार सोलह में ओलंपिक पदक किस देश ने जीते सर्वाधिक, तो ये भैया जीते थे संयुक्त राज्य अमेरिका ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, याद रखें, पेपर में कभी पूछें तो संयुक्त राज्य अमेरिका क्लिक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देख लो इस क्वेश्चन को, क्या क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन ध्यान से देखो। किस क्षेत्र में हरित क्रांति भारत में सफल रही? बताओ भैया फटाफट, किस क्षेत्र में हरित क्रांति भारत में सफल रही थी? तो गेहूं के क्षेत्र में सफल रही थी, याद रखें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, थोड़ा स्पीड में पढ़ेंगे, आप सभी लोग पढ़ते रहो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और इसकी फ्री पीडीएफ फाइल टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, डायरेक्टली आप सभी लोग टेलीग्राम पर पहुंच जाएंगे, लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे। ओके, तो क्या करना क्या है, आप सभी लोगों को टेलीग्राम ग्रुप ऐप्स डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से, फिर आप सभी लोगों को डायरेक्टली वापस साइन अप हो जाना है और मेरा ग्रुप ज्वाइन कर लेना आप सभी लोगों को। टेलीग्राम चैनल सर्च कर सकते हो या फिर टेलीग्राम पर दस्तक अकेडमी, दस्तक अकेडमी के नाम से बना हुआ है। लिंक वर्क ना करे तो आप सभी लोग दस्तक अकेडमी सर्च करोगे यहाँ पर टेलीग्राम पर, वैसे आप सभी लोग को टेलीग्राम पर लिंक मिल जाएगी, वहाँ से डायरेक्टली पहुँच जाओगे। ओके, तो देखो यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन क्या है, रंगभेद शब्द का अर्थ क्या है बताइए फटाफट। रंगभेद शब्द का अर्थ बताना है, किससे है भैया इसका संबंध? तो थर्ड क्वेश्चन का ए करेक्ट है, जाति भेदभाव से, याद रखें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, जाति भेदभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखो क्या क्वेश्चन है, मैकबेथ नाटक के लेखक कौन है? मैकबेथ नाटक के लेखक कौन है? कौन करा इस क्वेश्चन को? चौथे क्वेश्चन का करेक्ट है भैया ऑप्शन नंबर बी शेक्सपियर है, याद रखें शेक्सपियर मैकबेथ नाटक के लेखक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फाइव क्वेश्चन देखो ध्यान से, अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है भैया? अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो दो नदियों का उद्गम होता है, एक तो हो जाएगी सोन, दूसरी हो जाएगी नर्मदा। तो फिलहाल ये दोनों हो जाएंगी ए और डी, दोनों ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, याद रखें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है और ए करेक्ट है, दोनों ही करेक्ट है, याद रखें। अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? सोन और नर्मदा के लिए। तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो साबित होगा, याद रखें आप सभी।
देखो फिलहाल इस क्वेश्चन को क्या क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन देखिए, सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी गई है? सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? Govind Ballabh Pant Sagar, option number D correct है, गोविंद सागर, याद रखें ऑप्शन नंबर फिलहाल डी करेक्ट है। सबसे बड़ी भैया मानव निर्मित झील है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। देखिए कितना अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये पेपर में पूछा जाता क्वेश्चन अधिकतर, रिपीट भी हुआ, आरआरबी एनटीपीसी का एग्जाम चल रहा है उसमें रिपीट हुआ है क्वेश्चन। शून्यकाल की अवधि लोकसभा में कितनी कितनी होती है इस कितने घंटे की होती बचा पूछा जा रहा है, दो घंटे की, एक घंटे की, आधे घंटे की, या फिर इनमें से कोई नहीं। शून्यकाल की अवधि बताओ फटाफट। सेवन क्वेश्चन करेक्ट है इसका ऑप्शन नंबर बी, एक घंटे की होती है शून्यकाल की अवधि भैया, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, एक घंटे की। आ जाओ फिर अगले क्वेश्चन पर, देखो इसको, यूएनओ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना किस वर्ष हुई थी भैया? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट है, याद रखें ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट है, बी राइट है। एट क्वेश्चन का बी करेक्ट है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो फिलहाल क्या क्वेश्चन बना है, दक्षिण गंगोत्री का संबंध किससे है गई गाइस? दक्षिण गंगोत्री का संबंध किससे है? नवे क्वेश्चन का करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी, अंटार्कटिका से, याद रखें अंटार्कटिका से है दक्षिण गंगोत्री का संबंध, फिलहाल सी करेक्ट है। चलिए काफी कम समय में क्वेश्चन करवाए जाएंगे आप सभी को, हंड्रेड क्वेश्चन, ओके, काफी कम समय में, लगभग यहाँ पर बीस से पच्चीस मिनट में हो जाएंगे सारे क्वेश्चन, हंड्रेड क्वेश्चन, तीस मिनट शायद लग सकते हैं। चलो देखो क्या क्वेश्चन है, निम्न में से भारत किसका सदस्य नहीं है? भैया किसका सदस्य नहीं है? तो टेंथ क्वेश्चन का करेक्ट है यहाँ पर फिलहाल ऑप्शन नंबर ए, आसियान का। भारत जो है आसियान का सदस्य नहीं, याद रखें। देखिए इस क्वेश्चन को क्या है, निम्न में से सबसे लंबी नदी कौन सी? सबसे लंबी नदी कौन सी भैया? विश्व की सबसे लंबी नदी भैया हो जाती है आपकी नील नदी, याद रखें पेपर के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट है, सभी लोगों को पता होना चाहिए, ओके। तभी तो मुझे लग रहा है सौ में से अस्सी से पचासी क्वेश्चन लड़के करेंगे, अस्सी से पचासी क्वेश्चन सभी लोग करके दिखाना है, ओके। जिसके भी अस्सी प्लस आए वो लोग कमेंट करके बताएंगे प्लीज आंसर अपने। आ जाओ फिर इस क्वेश्चन को, लोथल किस काल का ऐतिहासिक स्थल है? लोथल किस काल का ऐतिहासिक स्थल है? कौन करेगा इस क्वेश्चन को? सिंधु घाटी काल का भैया, याद रखें पेपर के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। लोथल किस काल का ऐतिहासिक स्थल है? सिंधु घाटी काल का है। चलिए आ जाइए अगले क्वेश्चन पर, ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा कौन सी भैया? ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा इसमें से क्या है भैया? ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है? तो ऑस्ट्रेलियाई डॉलर है, ऑप्शन नंबर इसमें से कोई नहीं, याद रखें ऑस्ट्रेलियाई डॉलर ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा। चलो फिर अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देख लो इस क्वेश्चन को, निम्न में से भारत रत्न से सम्मानित नहीं है, इनमें से कौन भारत रत्न से सम्मानित नहीं है? क्या राजीव गांधी नहीं है, जे आर डी टाटा नहीं है, मदर टेरेसा नहीं है, या फिर इनमें से कोई नहीं? भैया ये सभी लोग भारत रत्न से सम्मानित हैं। फिलहाल राइट आंसर जा रहा है डी के साथ, इनमें से कोई नहीं है, सभी भारत रत्न से सम्मानित हैं, ओके। चलिए क्लियर हुआ।
आ जाइए फिर अगले क्वेश्चन पर, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? फिफ्टीन क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? तो सभी को यार पता है सहारा, सहारा रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। फिलहाल ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट है, याद रखें पेपर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताओ अच्छा इस क्वेश्चन को फिर, संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है भैया, या फिर संतोष ट्रॉफी का संबंध निम्न से किससे है, किस खेल से संतोष ट्रॉफी का संबंध? सोलह क्वेश्चन का करेक्ट है पर सी से, फुटबॉल से संतोष ट्रॉफी का संबंध। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर जा रहा है, याद रखें फुटबॉल से, संतोष ट्रॉफी फुटबॉल खेल से संबंधित है। देखो इस क्वेश्चन को क्या है, ये क्वेश्चन तो यार अभी मैंने राष्ट्रपति से क्वेश्चन जो कराए थे उसमें ये क्वेश्चन कराया था। निर्विरोध चुने जाने वाले भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? सभी को पता है यार, निर्विरोध, जिनके अपोजिट पार्टी में कोई नहीं थे, अपोजिट कोई नहीं था, ओनली यही मतलब कि निर्वाचित हुए थे, यानी खड़े हुए थे चुनाव के लिए, ठीक। तो नीलम संजीव रेड्डी थे, याद रखें, पेपर अति महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट है, याद रखें। देखिए इस क्वेश्चन को, निम्न में से किस वस्तु के लिए मैसूर विख्यात है भैया? मैसूर जो है किस वस्तु के लिए विख्यात है? यह सल्क के लिए विख्यात है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, सल्क, सल्क के लिए मैसूर विख्यात है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। आ जाइए अगले क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? एक क्वेश्चन बेसिक क्वेश्चन है, कैसे क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लड़के डाउट करते हैं और कुछ नहीं पता होता है, बट कभी कभी ये लगा देते हैं, कभी कभी ये लगा देते हैं, कंफ्यूज करते हो ना, तो रिवीजन कर लो फटाफट। संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो जॉर्ज वाशिंगटन थे, याद रखें। ऑप्शन नंबर फिलहाल ए करेक्ट है, जॉर्ज वाशिंगटन संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति थे। ओके चलिए क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्या क्वेश्चन है, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था भैया? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? तो भैया यहाँ पर हुआ था अठारह सौ सत्तावन में। ऑप्शन नंबर फिलहाल बी करेक्ट है, अठारह सौ सत्तावन वाले लड़के सभी करेक्ट हैं। अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था। देखिए इस क्वेश्चन को, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? 21 क्वेश्चन को देख लो फटाफट, बताओ विजय स्तंभ कहाँ स्थित है। कंटेंट समझ में आ रहा है, क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, वीडियो पसंद आ रहा है और 10Tak Academy जरा सा भी आप सभी लोगों को अच्छी लगती है तो आज ही चैनल पर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि भविष्य में कभी भी लेटेस्ट वीडियो या फिर कोई सी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो इस चैनल पर आ सकते हो। ओके, तो बेल आइकन जैसे ही प्रेस करोगे सभी के पास नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। तो विजय स्तंभ कहाँ स्थित है भैया? चार ऑप्शन देखिए, चित्तौड़गढ़, जोधपुर, उदयपुर या फिर जयपुर। 21 क्वेश्चन का करेक्ट है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, चित्तौड़गढ़ वाले लड़के सभी करेक्ट है। तो विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ में स्थित है, याद रखें। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी भैया? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, 24 अक्टूबर 1945 में। ओके, याद रखिए ऑप्शन नंबर बी राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। ईरान की राजधानी क्या है? ईरान की राजधानी क्या है गाइस? देशों की राजधानी, वहाँ की मुद्राएं क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। ओके, तो तेहरान है भैया, ईरान की राजधानी तेहरान है, फिलहाल राइट है ऑप्शन नंबर डी तेहरान।
देख लो इस क्वेश्चन को, मैकमोहन लाइन किन दो देशों को जोड़ती है? सिंपल क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। मैकमोहन लाइन किन दो देशों को जोड़ती है? तो बता दो यहाँ पर भारत और चीन को जोड़ती है भैया मैकमोहन लाइन। ओके, और चलिए अच्छा बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और भी दे सकते हो यहाँ पर भारत और पाकिस्तान रेड क्लिफ हो जाती है, ठीक है ना। चलिए फिर अगले क्वेश्चन में देख देखो भारत एक खोज किताब किसने लिखी थी भैया? भारत एक खोज किताब किसने लिखी थी? जवाहरलाल नेहरू ने लिखी थी, याद रखें। ओके, फिलहाल राइट है option number C. Next question देखा जाए, चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस ने भैया दिया था। ओके, फिलहाल राइट है option number B Subhash Chandra Bose. Important question आपके एग्जाम के लिए भी। देखो क्या क्वेश्चन बना है, वाराणसी किस नदी के तट पर स्थित है? वाराणसी किस नदी के तट पर स्थित है? वाराणसी ऐसी कौन सी नदी है भैया? वाराणसी भैया आपके यूपी में है, ठीक है। तो यूपी के किस नदी के तट पर स्थित है वाराणसी? 27 क्वेश्चन का करेक्ट है यहाँ पर किसके साथ जा रहा है? ऑप्शन नंबर डी के साथ। गंगा नदी के तट पर स्थित है भैया Varanasi, option number D right है। बताओ अच्छा इस क्वेश्चन को, निम्न में से वेद कितने होते हैं? वेदों की संख्या कितनी सभी को पता है, बच्चा बच्चे को पता है। यहाँ पर चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। कितने? चार। ओके चलिए, और राशियां पूछ ली जाए तो बारह राशियां होती हैं, याद रखें। जो राशि नहीं होती सिंह राशि, मेघ राशि, ओके, तो ये बारह राशियां होती हैं। चलो फिर आ जाओ इस क्वेश्चन पर। भारत में पहली रेल कब चली थी भैया? भारत में पहली रेल कब चली थी? सभी को पता है अठारह सौ तिरपन में चली थी। विश्व में कब चली थी सबसे पहले? तो 1925 में चली थी, ये भी आप सभी लोग याद रखें, 1925 में। और भारत में जब भी रेल चली थी अठारह सौ तिरपन में, किसने चलाई थी? लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में चलवाई गई थी। ओके, और 32 किलोमीटर चली थी, मुंबई से थाने तक चली थी। कहाँ तक? मुंबई से थाने तक। देखो क्या क्वेश्चन बना है, जापान की मुद्रा क्या है भैया? जापान की मुद्रा क्या है? सभी को पता होना चाहिए, जापान की मुद्रा भैया येन है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीसरा करेक्ट है, या फिर सी बोल सकते हो, जापान की मुद्रा येन है। ओके चलिए फिर देखिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? थर्टी वन क्वेश्चन, थर्टी वन का बी करेक्ट तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, अमृतसर में हुआ था, पंजाब के अमृतसर में। ओके, जलियांवाला बाग हत्याकांड में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? जो हजारों लोगों की मृत्यु हुई थी, जलियांवाला बाग हत्याकांड में गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? जनरल डायर ने। ओके, किसने? जनरल डायर ने। देखो इस क्वेश्चन को, किस ग्रह को सो सुबह का तारा और शाम का तारा बोलते हैं? ओके, तो शुक्र ग्रह भी ऐसा ग्रह जिसको सुबह का तारा शाम का तारा बोला जाता है, याद रखें, पेपर के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। देखो फिर इस क्वेश्चन को, दिलीप ट्रॉफी का संबंध किससे है या फिर किस खेल से है? दिलीप ट्रॉफी का संबंध कोई कर रहा है इस क्वेश्चन को? Duleep trophy 33 question, Duleep trophy का संबंध किससे है? क्रिकेट से, याद रखें, पेपर के अति महत्वपूर्ण प्रश्न है क्रिकेट।
देखो सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार कौन सा है भैया? सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार भैया कौन सा है? कोई कर रहा है इस क्वेश्चन को? वीरता पुरस्कार सबसे बड़ा कौन सा है? थर्टी फोर क्वेश्चन, परमवीर चक्र है सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार, याद रखें पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ए राइट है, याद रखें। परमवीर चक्र है सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार कौन सा है? परमवीर चक्र। आ जाओ अगले क्वेश्चन पर। मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की शुरुआत कब हुई थी? मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की शुरुआत कब से स्टार्ट हुई थी? मिस वर्ल्ड में नहीं चुनी जाती जो महिलाएं, पुरुष, ओके, तो इसकी शुरुआत कब से हुई थी भैया? उन्नीस सौ इक्यावन से हुई थी। बी राइट है, याद रखें इस क्वेश्चन को भी। देखिए क्या क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय यानी कि W H O, World Health Organization, Organization, World Health Organization का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Geneva, Switzerland. Okay, Switzerland में है जिनेवा, जिनेवा में ही स्थित है विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सीपीयू सभी को पता होना चाहिए, बच्चे बच्चे को पता है सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है भैया, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Central processing unit. Option number फिलहाल ए राइट है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। देखो अच्छा इस क्वेश्चन को, भारत का राष्ट्रीय जानवर क्या है भैया? या फिर पशु बोल तक बोल सकते हो या फिर जानवर बोल सकते हो। ओके, भारत का राष्ट्रीय पशु या जानवर कौन सा है भैया? सभी को पता है भैया बाघ है, भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, याद रखें। आ जाओ, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, याद रखें, पेपर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें। ओके, एशिया महाद्वीप। देखो क्या क्वेश्चन है, मुगल बादशाह शाहजहां के बड़े बेटे का नाम क्या था? यहाँ पर भैया बड़े बेटे क्या है? मुगल बादशाह शाहजहां के बड़े बेटे का नाम क्या था? फोर्टी क्वेश्चन, तो भैया औरंगजेब था, याद रखें औरंगजेब। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें इस क्वेश्चन को। देखो उत्तराखंड राज्य बनने से पहले देहरादून शहर किस राज्य में शामिल था? उत्तराखंड राज्य बनने से पहले देहरादून जो शहर है किस राज्य में शामिल था भैया? यूपी में, उत्तर प्रदेश में शामिल था। ओके, ये जो उत्तराखंड राज्य बना है उत्तर प्रदेश से ही विघटित होकर बना हुआ है। ओके, चलिए क्लियर हुआ। आ जाओ फिर अगले क्वेश्चन पर। कुंभलगढ़ किला किस जिले में स्थित है भैया? कुंभलगढ़ किला किस जिले में स्थित है? फोर्टी टू क्वेश्चन, कुंभलगढ़ किला किस जिले में स्थित है? राजसमंद में। राजसमंद कहाँ भैया? राजस्थान में, याद रखें राजस्थान में राजसमंद, यहीं पर स्थित है क्या? कुंभलगढ़ का किला। ओके, पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर बी राइट है। देख लो इस क्वेश्चन को, सरिस्का अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? ये क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है, जो अभ्यारण्य कराए कम से कम पचास क्वेश्चन कराए अभ्यारण्य से, उसमें क्वेश्चन कराया हुआ है सरिस्का अभ्यारण्य कहाँ स्थित है। तो फोर्टी थ्री क्वेश्चन क्या राइट है इसका? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, अलवर। अलवर भैया कहाँ है? राजस्थान में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ए राइट है इसका। देखो इस क्वेश्चन को, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा भी है? भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है?
44 क्वेश्चन का करेक्ट है यहाँ पर option number B Bharat Ratna है। सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न है, बच्चे बच्चे को पता है, ऑप्शन नंबर बी राइट है, याद रखें। देखो पाकिस्तान ने भारत को वर्ल्ड कप यानी वनडे जो वर्ल्ड कप हुआ था 2016 में कितनी बार हराया है? पाकिस्तान ने कितनी बार भारत को हराया भैया? भारत को कितनी बार हराया था 2016 के वर्ल्ड कप में? भैया एक बार भी नहीं, कभी भी नहीं हराया था। ऑप्शन नंबर सी राइट है, याद रखें। देखिए फिर क्या क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? सभी को पता है यार, भारत का राष्ट्रीय खेल भैया क्या है? हॉकी। क्या भैया? हॉकी है भारत का राष्ट्रीय खेल। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए इस क्वेश्चन को, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? प्रथम भारतीय पूछे तो सी राजगोपालाचारी हो जाता है, प्रथम गवर्नर जनरल पूछे तो यहाँ पर हो जाता है लॉर्ड लुइस माउंटबेटन, यानी Lord Mountbatten. Option number C correct है फिलहाल, यहाँ पर डी नहीं होगा, सी राइट है। देखिए अजंता एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है? अजंता एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है? ये प्रश्न पेपर में आते रहते हैं यार, लड़के डाउट करते हैं ना, इस वजह से क्वेश्चन करा दे रहा हूँ। तो अजंता एलोरा की गुफाएं भैया कहाँ पर स्थित है? औरंगाबाद महाराष्ट्र। ओके, औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है अजंता एलोरा की गुफाएं। बताओ अच्छा क्या क्वेश्चन है, विश्वनाथ आनंद किससे संबंधित है? अजंता एलोरा की गुफाएं भैया कहाँ? महाराष्ट्र में। तो कभी कभी शहर पूछता है और राज्य भी पूछ लेता है। जो औरंगाबाद आपने बता दिया तो औरंगाबाद तो ठीक है, पूछ लीजिए औरंगाबाद किस राज्य में, तब क्या करोगे? महाराष्ट्र याद रखना, ठीक है। विश्वनाथ आनंद किस खेल से संबंधित है? तो भैया शतरंज से संबंधित है। भारत के ग्रैंड मास्टर इन्हीं को बोला जाता है, ग्रैंड मास्टर इन्हीं को बोला जाता है, शतरंज खेल के संबंधित है। ओके, विश्वनाथ आनंद। देखो अच्छा इस क्वेश्चन को, राष्ट्रीय ध्वज का चौड़ाई और लंबाई का अनुपात क्या है? लड़के यहाँ पर क्या लगाएंगे? तीन दो लगाएंगे, तीन दो बिल्कुल गलत है। चौड़ाई लंबाई मैंने बदल दिया, चौड़ाई और लंबाई किया तो भैया क्या हो जाएगा? चौड़ाई दो लंबाई तीन। ओके, पेपर में पूछा जाए कभी भी लंबाई और चौड़ाई, अधिकतर लंबाई चौड़ाई पूछा जाता है, तो तीन दो लगाइएगा। लंबाई का मतलब लंबा, लंबा तो तीन रहेगा, चौड़ाई का मतलब छोटा होगा थोड़ा तो दो रहेगा, ठीक है। लंबाई का मतलब लंबा तो हमेशा लंबा वाला लीजिए, लंबा क्या है? तीन है, तीन है बड़ा, ठीक। चौड़ाई छोटी होती थोड़ा तो यहाँ पर दो लीजिए, बट यहाँ पर उल्टा मैंने कर दिया है, पहले क्या किया चौड़ाई किया, फिर यहाँ पर लंबाई किया, तो लंबाई लंबा है तीन, चौड़ाई थोड़ा छोटा है दो, तो दो अनुपात तीन किस, किस ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर बी में दो अनुपात तीन। क्लियर हुआ ना? चलिए समझ गए होंगे। आ जाओ फिर अगले क्वेश्चन पर। भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? भारतीय संविधान जो है भैया कब लागू हुआ था? 51 क्वेश्चन ए करेक्ट है, 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ भारतीय संविधान। पेपर के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। देखिए बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? बुलंद दरवाजा किस शहर में स्थित है? 52 क्वेश्चन को देखो ध्यान से, फतेहपुर सीकरी में स्थित है, याद रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ए राइट है इसका। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है भैया? भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक का चक्र है, याद रखें, अशोक का चक्र भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है, याद रखें इस क्वेश्चन को।
देखो इस क्वेश्चन को, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति हमेशा राष्ट्रपति ही करते हैं, याद रखें। कौन करता है? राष्ट्रपति ही हमेशा मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखें इस क्वेश्चन को। चलो फिर आ जाओ, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 किस राज्य से संबंधित है? अनुच्छेद 370 भैया जम्मू कश्मीर से संबंधित है, याद रखें, ए राइट है। देखो भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता का नाम क्या भैया? कमेंट करके बताना इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में लड़के बहुत डाउट करते हैं, कमेंट करके प्लीज बताएं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है। सीवी रमन है, अमर्त्य सेन है, रविन्द्रनाथ टैगोर, ये तो हो नहीं सकती। तीन में से कंफ्यूज करते हैं लड़के, क्या करेक्ट है, ए करेक्ट है, बी करेक्ट है या फिर सी करेक्ट है। प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं आप सभी लोग अपनी राय। देखो अच्छा इस क्वेश्चन को, जामा मस्जिद कहाँ स्थित है भैया? जामा मस्जिद कहाँ स्थित है? 57 क्वेश्चन को ध्यान से देखो, जामा मस्जिद कहाँ स्थित है? तो दिल्ली में स्थित है जामा मस्जिद, ऑप्शन बी राइट है। मुंबई में कौन सा स्मारक स्थित है? मुंबई में कौन सा स्मारक स्थित है भैया? गेटवे ऑफ इंडिया भैया मुंबई में ही है। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। इंडिया गेट भैया कहाँ पर है? दिल्ली में, या फिर नई दिल्ली बोल सकते हो। ओके, इंडिया गेट दिल्ली में। चलो, कुतुब मीनार किस जगह पर स्थित है भैया? कुतुब मीनार किस जगह पर स्थित है या फिर किस स्थान पर? दिल्ली में स्थित है भैया भी कुतुब मीनार। कहाँ? दिल्ली में स्थित है कुतुब मीनार। ओके, क्लियर हुआ। चलो फिर बताओ अच्छा इस क्वेश्चन को, वृद्धेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? वृद्धेश्वर मंदिर कौन करेगा इस क्वेश्चन को? वृद्धेश्वर मंदिर भैया कहाँ स्थित है? तंजावुर में स्थित है। ओके, ऑप्शन ए राइट है, तंजावुर में। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, 61 क्वेश्चन देख लो इस क्वेश्चन को। तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में है? तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में है? महाराष्ट्र राज्य में, याद रखें तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन महाराष्ट्र राज्य में, बहुत बार कराया है इस क्वेश्चन को। देखो फिर इस क्वेश्चन को, मिडनाइट चिल्ड्रन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? मिडनाइट चिल्ड्रन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सलमान रुश्दी, याद रखें। पेपर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, कंफ्यूज करते हो आप सभी लोग। विक्रम सेठ कोई लगाता है, कोई सलमान रुश्दी लगाता है। ओके, हमेशा एक ए लगाएं, सलमान रुश्दी, मिडनाइट चिल्ड्रन। देखो भैया इस क्वेश्चन को, चिन्ना स्वामी क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है? चिन्ना स्वामी, चिन्ना स्वामी क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है? 63 क्वेश्चन, बेंगलोर में स्थित है, याद रखें बेंगलोर। ओके, हग बोसोन को किस नाम से भी जाना जाता है? हग बोसोन को किस नाम से भी जाना जाता है? 64 क्वेश्चन, भगवान का अंश है भैया, भगवान का अंश, ये करेक्ट है। देखो भारत में प्रसिद्ध दक्षिणेश्वर काली मंदिर कहाँ स्थित है? भारत में प्रसिद्ध दक्षिणेश्वर काली मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये कोलकाता में स्थित है, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता, याद रखें, ऑप्शन नंबर बी राइट है।
बुल्स और बियर शब्द किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है भैया? बुल्स और बियर शब्द इस्तेमाल किया जाता है सांडों की लड़ाई के लिए नहीं भैया, स्टॉक एक्सचेंज के लिए। ओके, स्टॉक एक्सचेंज के लिए बुल्स एंड बियर शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं। क्यों? और जो भैया सांडों की लड़ाई के लिए वो होता है बुल फाइटिंग, बुल फाइटिंग होता है, कंफ्यूज मत रहे, बुल फाइटिंग सांडों की लड़ाई के लिए। स्पेन का राष्ट्रीय खेल भैया क्या है? बुल फाइटिंग है, सांडों की लड़ाई के लिए यूज होता है। बुल्स और बियर शब्द पूछे तो स्टॉक एक्सचेंज के लिए यूज करते हैं शब्द, ठीक है। चलिए देखिए, भारत का सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? कंफ्यूज करोगे, कंफ्यूज करोगे, मुझे पता है, अक्सर कंफ्यूज करते हैं लड़के। भारत के सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश लड़के बिल्कुल लगा रहे, गलत है। बिहार यहाँ पर करेक्ट आंसर याद रखें। घनी आबादी वाला शहर भैया क्या हो जाएगा? बिहार। सबसे अधिक आबादी वाला हो जाएगा भैया पर यूपी। ओके, जनसंख्या की दृष्टि से यूपी है, घनी आबादी की दृष्टि से पूछे यहाँ पर सबसे घनी आबादी रहती है, घनी आबादी। ओके, तो बिहार रहेगा। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे अधिक, सबसे अधिक कहाँ पर जनसंख्या किस राज्य में भैया? उत्तर प्रदेश में। ओके, चलिए देखिए फिर इस क्वेश्चन को, मन्नार की खाड़ी किस राज्य में स्थित है? मन्नार की खाड़ी, 68 क्वेश्चन, तमिलनाडु राज्य में स्थित है, याद रखें तमिलनाडु राज्य। देखिए फिर क्या क्वेश्चन है, 6 अगस्त 1945 में किस शहर पर परमाणु बम से हमला हुआ था भैया? 6 अगस्त 1945 में जो परमाणु बम से हमला हुआ था किस शहर में हुआ था? 6 अगस्त भैया हिरोशिमा में हुआ था। 6 अगस्त 1945 में, 6 ए यू जी अगस्त 1945 में परमाणु बम से हमला हुआ भैया यहाँ पर हिरोशिमा में। और एक पूछ लिया जाए 9 अगस्त पूछा जाता है, अक्सर सुर्खियों में रहता है 9 अगस्त ए यू जी 1945। तो भैया छः अगस्त 9 अगस्त 1945 भैया ये नागासाकी, जापान के दोनों शहर है, याद रखें 6 अगस्त 9 अगस्त वाले। नागासाकी पूछे तो 9 अगस्त करिए, ना से 9, 9 से नागस। और हिरोशिमा के लिए 6 हमेशा याद रखें, हिरोशिमा के लिए हमेशा 6 याद रखें। ना से हो गया नागा, ना से हो गया 9, ठीक, नागा 9, 9, 9 नागासाकी, नागासाकी जापान के दो शहर हैं, याद रखें। परमाणु बम से हमला हुआ था, किसने करवाया था? अमेरिका ने कराया था, ठीक। 6 अगस्त को सबसे पहले कराया हमला यहाँ पर हिरोशिमा, 3 दिन बाद फिर से यहाँ पर नौ नागासाकी शहर में करवा दिया हमला परमाणु बम से। ओके, चलो क्लियर हुआ, यहाँ पर राइट है ऑप्शन नंबर फिलहाल सी। देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, पिरामिड किस देश में पाए जाते हैं? पिरामिड किस देश में पाए जाते हैं? मिस्र में भैया पाए जाते हैं, फिलहाल राइट है ऑप्शन नंबर बी मिस्र। देख लो निम्न में से राजघाट कहाँ स्थित है? राजघाट भैया एक किसी की समाधि स्थल है, महात्मा गांधी की, किसी की नहीं, समाधि स्थल महात्मा गांधी की समाधि स्थल है, दिल्ली में स्थित है राजघाट, याद रखें दिल्ली में महात्मा गांधी की समाधि स्थल है। चलिए, लखनऊ शहर किस नदी के तट पर बसा हुआ है? लखनऊ शहर जो है किस नदी के तट पर बसा हुआ है? 72 क्वेश्चन, ए करेक्ट है, गोमती नदी के तट पर बसा हुआ है लखनऊ शहर, याद रखें ए राइट है।
देखो, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन था गाइस? भारत का प्रथम उपराष्ट्रपति कौन था? सभी को पता है भैया, doctor S Radhakrishnan. Okay, doctor S Radhakrishnan थे भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, याद रखें। चलिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम जनरल कौन थे गाइस? स्वतंत्र भारत के प्रथम जनरल थे general K M Cariappa. General K M Cariappa थे। चलो फिर देख लो, प्रसिद्ध गोलकुंडा किला कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध गोलकुंडा किला कहाँ स्थित है भैया? हैदराबाद में स्थित है, तेलंगाना के हैदराबाद में स्थित है प्रसिद्ध गोलकुंडा किला। ओके, तेलंगाना के हैदराबाद में, याद रखें। चलिए आ जाइए अगले क्वेश्चन पर। देखिए फिलहाल इस क्वेश्चन को, भारत के स्वतंत्रता दिवस का भाषण दिया जाता है। 15 अगस्त 1947 को देश आज़ाद हुआ था ना। जब भी स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाया जाता है, प्रत्येक वर्ष 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, तो भैया यहाँ पर लाल किले पर क्या दिया जाता है? भाषण दिया जाता है, याद रखें। किसके द्वारा? प्रधानमंत्री के द्वारा। ओके, चलिए देखिए इस क्वेश्चन को, आर्यों ने भारत में जिस इलाके में कब्जा किया था उसको क्या कहते हैं? आर्यों ने भारत में जिस इलाके पर कब्जा कब्जा किया था उसे सप्त सिंधु बोलते हैं। सप्त सिंधु राइट है, ए करेक्ट है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लोकसभा का नेता या सदस्य कौन होता है? लोकसभा का नेता या सदस्य कौन होता है? बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं, तो कोई कोई यहाँ पर लगा देता क्या लोकसभा का सदस्य या फिर नेता कौन होता है, तो लोकसभा अध्यक्ष लड़के लगाते हैं, गलत हो जो कि स्पीकर इनको बोलते हैं, इन्हीं को ही स्पीकर बोलते हैं, लोकसभा अध्यक्ष को ही स्पीकर बोलते हैं, बट यहाँ बिल्कुल गलत है। लोकसभा का नेता या सदस्य किसको बोलते हैं? प्रधानमंत्री को बोलते हैं। ओके, सी राइट है। देखो अच्छा इस क्वेश्चन को, मनुष्य द्वारा अपनाया गया पहला धातु है। कौन सा धातु अपनाया गया था मनुष्य के द्वारा? तांबा। तांबा ऐसा धातु जो मनुष्य के द्वारा सबसे पहले अपनाया गया था, बी करेक्ट है, याद रखें। देखिए निम्नलिखित में से भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित स्थान है। भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित स्थान भैया कुशीनगर का हो जाएगा, ये यूपी में स्थित है कुशीनगर। ओके, इनका जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी नेपाल में। लुम्बिनी नेपाल में भैया इनका जन्म हुआ था। ओके, और उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? भैया कुशीनगर उत्तर प्रदेश में, याद रखें। इनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया बिहार में, याद रखें। ओके, चलो फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देख लो इस क्वेश्चन को, लखनऊ कौन सी नदी के किनारे स्थित है? ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हुआ भैया, यहाँ पर हो जाता है गोमती, याद रखें। देखिए 82 क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर ध्यान से देखो, निम्न में से चीन की मुद्रा क्या है? चीन की मुद्रा, चीन की मुद्रा भैया पर ऑप्शन नहीं शो किया है, यहाँ पर युवान हो जाएगी। चीन की मुद्रा युवान है, जापान की मुद्रा येन है। ओके, जापान की मुद्रा जब भी पूछे तो येन लगाइए, क्लिक करिएगा। चीन की मुद्रा जब भी पूछे तो युवान लगाइए। ओके, क्लियर हुआ ना? जापान की मुद्रा येन, चीन की मुद्रा युवान, इसमें ऑप्शन में नहीं है। देख लो इस क्वेश्चन को, कौन सा जानवर सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था? कौन सा जानवर था जो सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया? कुत्ता था, याद रखें, ऑप्शन ए राइट है, कुत्ता।
देखो रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? भूकंप की तीव्रता मापते हैं, हमेशा याद रखें भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल में मापते हैं। ओके, क्लियर हुआ। चलो फिर अगले क्वेश्चन में चलते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो यस बोलो यार एक बार कमेंट में। वीडियो पसंद आ रहा है, क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो यस बोलो एक बार। दक्षिण भारत की कौन सी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? ऐसी कौन सी नदी दक्षिण भारत की जिसको दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं? गोदावरी ऐसी नदी जिसको दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं। देख लो इस क्वेश्चन को। भारत का सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार कौन सा है? भारत का सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार कौन सा है? भारत रत्न है भैया, भारत रत्न। ओके, भारत का सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार भारत रत्न है। 86 का करेक्ट है फिलहाल ऑप्शन नंबर डी। देख लो इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन बच्चे कंफ्यूज करते हैं, सात लगाते हैं यहाँ पर, सात लगाते हैं या आठ लगाते हैं, क्या करना है अभी बता रहा हूँ। निम्न में से कुल कितने महाद्वीप हैं? भैया सात नहीं है, गलत कर रहे हो, आठ हैं। ओके, कितने हैं भारत में कुल कितने महाद्वीप हैं? आठ हैं। एक कौन सा बढ़ गया? न्यूजीलैंड के वैज्ञानिकों ने खोज की जीलैंडिया, जीलैंडिया महाद्वीप की खोज की, टोटल हो गए आठ। पहले कितने थे? सात थे, प्रेजेंट टाइम में आठ है कुल महाद्वीप। ओके, ऑप्शन नंबर फिलहाल सी करेक्ट है। देख लो इस क्वेश्चन को। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? डूरंड कप किस खेल से संबंधित है बताओ फटाफट। 88 क्वेश्चन को ए करेक्ट फुटबॉल से। डूरंड कप फुटबॉल से संबंधित है, ए राइट है, याद रखें आप सभी। डूरंड कप फुटबॉल से संबंधित है। गाइस सभी क्वेश्चन ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे गए और आने वाले सभी परीक्षाओं में पूछा जाने की संभावना है, इसलिए बोल रहा हूँ आप सभी लोग इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चैनल है और इस पर रेगुलर वीडियो जाते हैं इसी टाइप के, और ये चैप्टर वाइज वीडियो अधिक कराने जाने कराए जाने की संभावना रहती है, चैप्टर वाइज वीडियो, जिससे आप सभी के पेपर में क्वेश्चन बनते हैं चैप्टर वाइज में। ओके, चलो अगले क्वेश्चन में चलते हैं, देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है। देख लो विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? तो ये बताओ विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? कोलकाता में स्थित है, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता, पश्चिम बंगाल में स्थित है, कोलकाता शहर में। देखो इस क्वेश्चन को, चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? चुनाव आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है, फिलहाल सी करेक्ट है, नई दिल्ली। देख लो क्या क्वेश्चन है, राज्यसभा का उपसभापति का चुनाव कौन करता है? राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव कौन करता है? भैया राज्यसभा ही करती है। ओके, राज्यसभा का उपसभापति कौन होता है भैया? राज्यसभा का उपसभापति उपराष्ट्रपति होते हैं। ओके, कौन होता है? राज्यसभा का उपसभापति पूछे तो कौन होता है? उपराष्ट्रपति होते हैं। चलो देखो फिर अगला क्वेश्चन, ध्यान से देखो, 92 क्वेश्चन, निम्न में से किस शहर में स्वर्ण मंदिर स्थित है? भैया अमृतसर में स्थित है, चंडीगढ़ सॉरी हाँ ये पंजाब का अमृतसर शहर है, वहीं पर स्थित है स्वर्ण मंदिर। फिलहाल राइट है ऑप्शन नंबर सी।
देखो विश्व का प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी गाइस? विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी गाइस? श्री माओ भंडारनायके थी। कहाँ की थी गाइस? श्रीलंका की थी। सबसे पहली विश्व में सबसे पहली बार प्रधानमंत्री बनी थी, वो भी महिला। ओके, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री काफी पेपर में पूछे तो आपसे लोग श्री मावो भंडारनायके ही क्लिक करें। देश पूछे तो श्रीलंका क्लिक करें। ओके, देख लो क्या क्वेश्चन है। नाइटिंगल्स ऑफ इंडिया नामक, नाइटिंगल्स ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध है भैया। नाइटिंगल्स ऑफ इंडिया के नाम से कौन प्रसिद्ध है? Sarojini Naidu. Option number C correct है। नाइटिंगल्स ऑफ इंडिया के नाम से सरोजिनी नायडू फेमस है। 94 का सी करेक्ट। देखो क्या क्वेश्चन है, संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से? संतोष ट्रॉफी, संतोष ट्रॉफी का संबंध यहाँ पर फुटबॉल से। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, फुटबॉल। देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन बना है, भारत में परमाणु ऊर्जा के पिता के नाम से किसे जाना जाता है? परमाणु ऊर्जा के पिता के नाम से डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को जानते हैं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, doctor Homi Jehangir Bhabha. Next question देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन बना है, भारत द्वारा छोड़ा गया पहला उपग्रह कौन सा था? भारत द्वारा छोड़ा गया पहला उपग्रह कौन सा था? 97 क्वेश्चन करेक्ट आंसर यहाँ पर जा रहा आर्यभट्ट था। कब छोड़ा गया? कमेंट सेक्शन खुला हुआ, बता सकते हो कमेंट करके कब छोड़ा गया था पहला आर्य उपग्रह आर्यभट्ट। देख लो 98 क्वेश्चन क्या है, पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था भैया? पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में हुआ था, याद रखिए। द्वितीय युद्ध 1556 में हुआ था, याद रखिए। तीसरे तृतीय युद्ध 1761 में हुआ था, याद रखें। ये फर्स्ट हुआ था, ये सेकंड हुआ था, ये थर्ड हुआ था। प्रथम युद्ध की बात कर रहा हूं मैं, प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। ओके, याद रखिए, फिलहाल राइट है ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए फिर। देख लो 99 क्वेश्चन क्या है, हजारीबाग नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? हजारीबाग, हजारीबाग नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? झारखंड में स्थित है, याद रखें। ओके, झारखंड की राजधानी क्या है? रांची है। ठीक, क्लियर हुआ। आज का लास्ट क्वेश्चन देख लो फटाफट, यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन देखो, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? रिवीजन करते रहो आप सभी लोग, मेरे साथ जुड़े रहोगे तो रिवीजन कराता रहूंगा। ओके, तो सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है बता रहा हूँ यहाँ पर, राइट है ऑस्ट्रेलिया। सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, याद रखिए। वीडियो पसंद आया तो यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। ओके, टेलीग्राम चैनल पर आपसे लोग इसकी पीडीएफ मिल जाएगी फ्री में, आपसे लोग डाउनलोड कर सकते हो। ऑलरेडी आप लोग टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, इसी वीडियो के नीचे लिंक दिया हुआ है। Thanks for watching guys.